नमस्कार साथियों, Prabhat Exam में आपका हार्दिक स्वागत है। आज है तारीख सितंबर 22 और आइए शुरुआत करते हैं, देखते हैं आज क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं हमारे लिए। जो भी हमने कल सवाल पूछे थे तो उसके आंसर्स आपने लिखे हैं कमेंट सेक्शन में, वो क्या हैं, सही हैं, गलत हैं, ये हम वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये सेशंस अच्छे लग रहे हैं, current affairs की ये सीरीज़ अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ इसे अपने से अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और देखिए, आ, बात करेंगे अगर हम आज का एजेंडा क्या है, आज क्या पढ़ने वाले हैं, एक स्टैच्यू ऑफ वननेस के बारे में हम पढ़ेंगे। फिर हम देखेंगे जो मिथुन है उसको Food Animal का टैग मिला है, एफएसएसएआई ने दिया है उसे टैग, उसके बारे में जानेंगे। SIMBEX एक्सरसाइज हो रही है इंडिया और सिंगापुर के बीच में, उसको देखा देखेंगे। abraham accords की बात करेंगे और एक एडिटोरियल का डिस्कशन करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं। जैसा कि हम हमेशा अपना लेक्चर शुरू करने से पहले जो भी हमारे पास टॉपिक्स होते हैं उनमें से किसी एक टॉपिक पर बेस्ड कोट लेकर आते हैं। क्यों लेकर आते हैं हम कोट? इसलिए लाते हैं ये कोटेशन ताकि आप इसका इस्तेमाल अपने एसेज में कर सकें। ठीक है, जब हम ये current affairs की सीरीज़ कर रहे हैं तो आपका प्रीलिम्स तो यहाँ से कवर हो रहा है, कुछ चीज़ें आपकी यहाँ से छूटेंगी नहीं। ठीक है, प्रीलिम्स के लिए जो ज़रूरत होती है वो पूरी हो जाएगी, चाहे स्टेट पीसीएस का हो चाहे UPSC का हो। इसके अलावा जब आप एसेज लिखेंगे या एथिक्स में आपको कुछ कोटेशंस लिखनी होती हैं तो वो आप यहाँ से ले सकते हैं। देखिए, आज हम पढ़ने वाले हैं क्योंकि स्टैच्यू ऑफ वननेस के बारे में, एकात्मकता का स्टैच्यू, तो ये आदि शंकराचार्य जी का स्टैच्यू है। और उन वो एक बात कहते हैं कि do not be proud of wealth, अपनी जो संपत्ति है उस पर घमंड ना करो। ऑफ the people, जो रिलेशन, जो आपके अपने लोग हैं, जो दोस्त हैं, मित्र हैं, अपनी जवानी है, इन चीज़ों पर आप घमंड ना करें या इनको बहुत ज़्यादा महत्व ना दें, क्योंकि ये सब चीज़ें एक पलक झपकने के साथ ही छीन छीन ली जा, जा सकती है ना। आपके रिश्ते, आपके पैसे, आपके दोस्त, आपका जो यूथ है, ये चीज़ें हमसे छीनी जा सकती हैं with the blink of an eye. तो ये जो आपको दुनिया में ये इल्यूजन्स या माया नज़र आती है, इन सबको छोड़कर हमें उस जो परम ब्रह्म है उसकी खोज में निकलना चाहिए। ये शब्द किसके हैं? श्री आदि शंकराचार्य जी के। तो पहला हमारा टॉपिक यही है, स्टैच्यू ऑफ वननेस। कहाँ बना है ये देखिए, कितना विशाल और कितना सुंदर स्टैच्यू है। ये कितने फीट का है? 108 फुट टॉल स्टैच्यू है ये। और it is dedicated to eighth century philosopher और इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी जिनका नाम है आदि गुरु शंकराचार्य। तो इसको एकात्मकता की प्रतिमा भी बोलते हैं, स्टैच्यू ऑफ वननेस। अब ये क्या है अभी देखते हैं। देखिए, ये जो स्टैच्यू है ये अष्ट धातु से बना है, एट मेटल से बना है। कहाँ बना है? नर्मदा रिवर पर बना है। कहाँ पे? ओमकारेश्वर में, खंडवा डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पे है ये? एमपी में है। देखिए एमसीक्यूज में यही चीजें आ जाएंगी कि स्टैच्यू ऑफ वननेस कहाँ पर है, कौन से रिवर के बैंक्स पे है। जो टेम्पल टाउन है ओमकारेश्वर किस लिए फेमस है? जो शिव के बारह ज्योतिर्लिंग है उनमें से एक ज्योतिर्लिंग है ओमकारेश्वर। तो ये बात हमने कर ली। और ये हब है अद्वैत वेदांत फिलोसफी का। अब अद्वैत वेदांत क्या है? देखिए अद्वैत वेदांत फिलोसफी दी है आदि गुरु शंकराचार्य ने। तो वेदांत क्या होता है, ये अद्वैत क्या होता है? देखिए सब बोलते हैं, ज्यादातर जो मान्यता है वो है द्वैत की ड्यूअलिज्म। फर्क होता है ब्रह्म में और हम में, ठीक है, हर चीज में उसके दो पहलू देखे जाते हैं। पर अद्वैत फिलोसफी क्या कहती है कि कुछ भी अलग नहीं है, सब कुछ एक है, वननेस में ये बिलीव करते हैं। जो जिन कणों से, जिन कॉन्शियसनेस से ब्रह्मांड बना है, उसी कॉन्शियसनेस से इंसान का शरीर बना है और दूसरे इंसान का शरीर बना है। तो जो जब हम लड़ाइयाँ करते हैं अलग अलग मत भी, अलग अलग मत होने पर अलग धर्म की लड़ाई करते हैं, तो ये सब एकदम इररेलेवेंट हो जाती हैं अगर हम अद्वैत को समझते हैं या फिलॉसफी ऑफ वननेस को समझते हैं। इसको एक और वर्ड से हम जानते हैं जिसका मीनिंग है नॉन डुअलिज्म, ठीक है, नॉन डुअलिज्म। अच्छा, ये तो बात हुई अद्वैत की, तो ये किसने दी? आदि गुरु शंकराचार्य ने। इसीलिए ओमकारेश्वर जो सिटी है वो भी फेमस है इस फिलॉसफी के लिए। ओमकारेश्वर शिव का एक ज्योतिर्लिंग भी है और वहीं पर ये स्टैचू बनाया गया है नर्मदा नदी के किनारे। दूसरा जो फिलॉसफी है वो होती है द्वैत यानी डुअलिज्म। ये दो होने पर बिलीव करते हैं कि जो ब्रह्म है वो अलग है और हम हैं वो अलग है, राइट। तो ये जो दी ये रामानुजाचार्य ने दी, ठीक है, रामानुजाचार्य। और इनके बेस पे भी, इनके नाम पर भी एक स्टैचू बना हुआ है इंडिया में। आपको कमेंट सेक्शन में उसका नाम बताना है। अगर आप ये लेक्चर बहुत ध्यान से देख रहे हैं तो अब तक आपको हिंट मिल गई होगी, क्योंकि यहाँ पे नीचे मैंने दो स्टैचूज का नाम लिखा है। तो अब बताइए मुझे कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, ये आपके लिए आज का सवाल है। कमेंट सेक्शन में सभी मेंशन करेंगे कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किसको डेडिकेटेड है, इसी तरह स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी किसे डेडिकेटेड है और ये किन सिटीज में लोकेटेड है। आगे बढ़ते हैं। तो अब है आदि शंकराचार्य के बारे में। He was known as Adi Shankar और ये माना जाता है कि ये शिव के ही अवतार थे, ठीक है। इनकी माँ के जो इनकी माता जी थी उनके सपने में शिव भगवान ने दर्शन देकर ये कहा था कि मैं ही जन्म लूंगा। तो कहीं जगह, कई जगह इन्हें डिवोटी कहा जाता है शिव का, कई जगह इन्हें शिव का ही अवतार कहा जाता है। And he gave the theory of doctrine of Advaita. Monism भी बोलते हैं उसको, नॉन ड्यूअलिज्म भी बोलते हैं, एक ही बात है, ठीक है। Now Buddhist philosophers Jain ideas के ये अगेंस्ट थे। इन्होंने क्या लिखा है? ब्रह्मसूत्र भाष्य, भज गोविंद स्त्रोत, निर्वाण षटकम, प्रकरण ग्रंथ, ये सब इन्होंने लिखे हुए हैं और इन्होंने हिंदुइज्म को रिवाइवल किया उस टाइम जब बुद्धिज्म बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर रहा था तो उस टाइम हिंदुइज्म को रिवाइव किया आदि गुरु शंकराचार्य ने। चार मठ इन्होंने इस्टेब्लिश किए, साउथ में श्रृंगेरी, देन ईस्ट में पुरी, वेस्ट में द्वारका और नॉर्थ में बद्रीनाथ, सनातन धर्म के प्रचार के लिए। तो यहाँ आप इनके मठ देख सकते हैं। ये है द्वारिका इन दी वेस्ट, ठीक है, एंड श्रृंगेरी है in the south, and then there is this Jyotirmath in Garhwal region of Uttarakhand, Joshi Math is there. Then Kalika Math है द्वारका गुजरात में, ये बात होगी। गोवर्धन मठ कहाँ पे है? पुरी में है। तो इन मठ के भी अपने अपने नाम है, ये याद रखना। गोवर्धन मठ है पुरी में, कालिका मठ है द्वारका में गुजरात, ज्योतिर्मठ है उत्तराखंड में, श्री श्रृंगेरी शारदा पीठम है कर्नाटक में, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ जब हम बात कर रहे थे कि ओमकारेश्वर की, कहाँ है ओमकारेश्वर? ये है आपका ओमकारेश्वर। कहाँ पे है? एमपी में है। क्या है? ज्योतिर्लिंग है। कितने टोटल ज्योतिर्लिंग है? बारह ज्योतिर्लिंग है। और कहाँ पर है? तो ये ऊपर आप देख सकते हैं कि केदारनाथ है उत्तराखंड में, ठीक है। फिर ये वैद्यनाथ है, and then Vishweshwar is there, Mahakaleshwar, Omkareshwar, Trimbakeshwar, Nageshwar, Somnath, Bhim Shankar, Girishneshwar, हाँ, मल्लिकार्जुन और रामेश्वर। सबसे साउथ में कौन सा है? रामेश्वर है, बारह ज्योतिर्लिंग में। एमसीक्यू ऐसे बनते हैं कि सबसे साउथ में कौन सा ज्योतिर्लिंग है? रामेश्वर है। सबसे नॉर्थ में कौन सा है? केदारनाथ है। चलिए दूसरे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। एनिमल, Food Animal का टैग मिला है मिथुन को, ठीक है। तो आइए समझते हैं इस टॉपिक को। मिथुन, जिसे कैटल ऑफ द माउंटेन भी बोला जाता है, ये आप देख सकते हैं एक बोवाइन स्पीसीज है जो कहाँ मिलती है? नॉर्थ ईस्ट इंडिया में मिलती है। तो अभी जो एफएसएसएआई है उसने इसको टैग दिया है Food Animal का। मिथुन डिसेंडेंट है इंडियन बाइसन का। It plays important role socio economic और कल्चरल लाइफ में। तो हमारी सोच ये है कि ये इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशन हो मिथुन का, ठीक है, लोग इसको कंजर्व करें, प्रिजर्व करें। And it is also known as cattle of the mountain. North east Bangladesh, Myanmar, in China, इन सब एरियाज में मिलता है। स्टेट एनिमल है अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड का। ये एमसीक्यू में बन सकता है। मिथुन जो है ये किसका स्टेट एनिमल है? अरुणाचल और नागालैंड का। देन बिजनेस पोटेंशियल अच्छा है, ठीक है, न्यूट्रिशनल वैल्यूज भी है इसकी, लाइवलीहुड भी प्रोवाइड करता है लोगों को और फाइनेंशियल सिक्योरिटी भी देता है। तो इसलिए इसको Food Animal का टैग मिला है ताकि इसमें अच्छे से ट्रेड किया जा सके। इंडियन काउंसिल जो आईसीएआर है उसने एम अनित्रा ऐप लॉन्च करी है to register mithun farmers as buyers और सेलर्स, ताकि उनको बिजनेस करने में हेल्प की जा सके। इसका कंजर्वेशन, आईयूसीएन का कंजर्वेशन स्टेटस क्या है? ये वल्नरेबल है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये याद रखना है। वो क्या बोल देंगे एमसीक्यू में कि मिथुन इज इंडेंजर्ड। अब आपको मुझे आईयूसीएन स्टेटस बताना है टाइगर का, और लॉयन का और एलिफेंट का, इंडियन एलिफेंट का। और आप सबको जानकर हैरानी होगी कि इन सब का जो आईयूसीएन स्टेटस है वो एक ही है, पर वो क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे और कल हम इसका आंसर डिस्कस करेंगे। नाउ थोड़ा सा जान लेते हैं एफएसएसएआई के बारे में। तो इसका फुल फॉर्म है फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया। कैसे बनी है? स्टैट्यूटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, एक स्टैट्यूट एक एक्ट के तहत बनी है। 2006 में वो एक्ट आया था, food safety and standard act. ठीक है, किस मिनिस्ट्री के तहत आती है? Ministry of health and family welfare. फिर इसके फंक्शंस क्या हैं? फंक्शन ये है कि रेगुलेशन फ्रेम करती है फूड के जो खाना होता है उसके स्टैंडर्ड्स को लेकर, गाइडलाइंस देती है, सर्टिफिकेट देती है फूड बिजनेसेस को, लैबोरेटरीज के लिए गाइडलाइन बनाती है, गवर्नमेंट को हेल्प करती है पॉलिसीज फ्रेम करने में, ये देखती है कि फूड प्रोडक्ट्स में मिलावट तो नहीं है। ठीक है, रैपिड अलर्ट सिस्टम है, बता देती है कि भाई मिलावट की गई है इस चीज़ में। इंफॉर्मेशन नेटवर्क है पूरे देश में इनका एफएसएसएआई का, और जनरल अवेयरनेस बताते हैं फूड सेफ्टी से रिलेटेड। अपने तीसरे टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे, simbex एक्सरसाइज। तो simbex एक्सरसाइज क्या है? देखिए, it is a exercise between Indian navy and the Republic of Singapore navy. दोनों कंट्रीज के नेवीज के बीच में ये एक्सरसाइज है, फिलहाल हो रही है और इट is being जो 2023 में है, दो फेजेस में हो रही है। ये इन्फॉर्मेशन हमने पीआईबी से ली है। ठीक है, हार्बर फेज है एट सिंगापुर, वो 21 से 24 सितंबर होगा, उसके बाद सी फेज होगा। तो इतना आपको इन्फॉर्मेशन इसकी याद करने की जरूरत नहीं है, बस इतना ध्यान रखिए कि simbex एक्सरसाइज इंडिया और सिंगापुर की नेवीज के बीच में होती है और ये बहुत रेयर ऐसी एक्सरसाइजेस में से है जो कंटिन्यूअसली होती आ रही है। ये थर्टीएथ एडिशन है इसका। ठीक, अभी ये आप देख सकते हैं वहाँ की कुछ इमेजेस। और अब मैं आपको बताऊंगी कि सिर्फ simbex एक्सरसाइज नहीं, इनकी बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, पर हाँ नाम पता होना चाहिए कि ये एक्सरसाइज किस कंट्री के साथ है। जीएस के पेपर सेकंड में आईआर का पोर्शन आता है, तो वहां पर आप लिख सकते हैं कि इस देश के साथ हम ये वाली एक्सरसाइज कंडक्ट करते हैं। इसके अलावा जीएस थ्री में सिक्योरिटी का टॉपिक आता है, डिफेंस का टॉपिक आता है, वहां आपको इन सब का इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रीलिम्स में, स्टेट पीसीएस में और इवन यूपीएससी में इनका रोल बहुत है। तो संप्रीति जो एक्सरसाइज है वो इंडिया बांग्लादेश के बीच में है। मित्र शक्ति हम श्रीलंका के साथ करते हैं, मैत्री है थाईलैंड के साथ, वज्र प्रहार है यूएस के साथ, युद्ध अभ्यास है यूएस के साथ, नोमैडिक एलिफेंट है मंगोलिया के साथ, गरुड़ शक्ति, गरुड़ किसका वाहन है? विष्णु का वाहन है, है ना, Garud, Garud with Indonesia. Shakti exercise France के साथ है, धर्म गार्डियन ये है जापान के साथ, सूर्य किरण नेपाल के साथ, हैंड इन हैंड चाइना के साथ, simbex सिंगापुर के साथ, शक्ति फ्रांस के साथ, ठीक, और कॉर्पेट थाईलैंड के साथ। तो इनको एक बार नजर मार लें और आपको ये थोड़ा सा हल्का सा इनका आइडिया होना चाहिए।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है हमारा फोर्थ टॉपिक abraham accords. तो देखते हैं क्या होते हैं abraham accords. तो ये न्यूज में इसलिए था क्योंकि तीन साल पूरे हो गए हैं abraham accords को साइन हुए, three years have been completed. क्या है abraham accords, पर ये जानने से पहले आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि ऐसी कौन सी स्ट्रेट है, ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, कौन सी स्ट्रेट कनेक्ट करती है पर्शियन गल्फ को गल्फ ऑफ ओमान के साथ। इजी है ये, ज्योग्राफी में एक बार मैप देखिए अगर आपको नहीं मालूम है और कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। देखिए इससे क्या हो रहा है, जो मैं आपको बता रही हूँ वो इन्फॉर्मेशन तो आप जान ही रहे हैं, उसके अलावा खुद भी कुछ चीज़ें सर्च कर रहे हैं और जब आप उनको लिख लेते हैं उन चीज़ों को तो कभी नहीं भूलेंगे। देखिए abraham अकॉर्ड हुआ है बिटवीन israel, यूएई और बहरीन। मीडिएट किसने करवाया है? यूएस ने मीडिएट करवाया है। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं इस पिक्चर को, sorry, so this is the picture, Israel, Bahrain, UAE and mediated by USA. तो क्या है abraham अकॉर्ड में? देखिए इस चीज को समझिए कि देयर इज ईरान, ठीक है, ईरान जो है वहां पर ज्यादा है शिया पॉपुलेशन उस एरिया में, और जो बाकी अरब कंट्रीज हैं वहां पे है सुन्नी पॉपुलेशन। तो अरब और ईरान में हमेशा कन्फ्लिक्ट्स चलते रहते हैं और israel और ईरान में भी कन्फ्लिक्ट्स चलते हैं। इसके अलावा israel और अरब वर्ल्ड में भी बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट्स हैं। तो ये अकॉर्ड साइन करने से क्या होगा कि ईरान के ऊपर प्रेशर बढ़ेगा, ईरान को काउंटर करने के लिए ये एक अच्छा मैकेनिज्म है, क्योंकि ईरान से israel की भी नहीं बन रही है और अरब कंट्रीज की भी नहीं बन रही है। बट israel और अरब कंट्रीज में जो उनके रिलेशंस खराब थे उसको यूएस ने मीडिएट करवाया है, बेटर करवाया है उन रिलेशंस को। और इससे पहले पीस डील जब साइन हुई तो 26 साल पहले साइन हुई थी और दो ही पीस डील साइन हुई हैं israel. इस इस पे ना आपको थोड़ा सा और हम किसी दिन एडिटोरियल डिस्कस करेंगे israel और पैलेस्टीन का क्या इशू है। अभी हमारे पास थोड़ा टाइम कंस्ट्रेंट है तो हम जल्दी से इसको कवर करेंगे। इससे पहले इजिप्ट और जॉर्डन है दो कंट्रीज जिन्होंने israel के साथ पीस डील करी थी, इजिप्ट और जॉर्डन। फिलहाल UAE, Bahrain have also joined. तो अभी ये पहली पीस डील है पिछले 26 साल में एक जॉइंट स्टेटमेंट बनाई है इन तीनों कंट्रीज ने कि हम एक दूसरे के कंट्रीज में एम्बेसीज खोलेंगे, ज़्यादा एक्सचेंज करेंगे और रिश्तों को नॉर्मलाइज करेंगे। इसके अलावा जो अल अक्सा मॉस्क है उसमें भी विजिट कर सकेंगे बाकी जो कंट्रीज के लोग हैं। देखो अल अक्सा मॉस्क है जेरूसलम में, israel में, तो यहाँ पर जो बाकी मुस्लिम वर्ल्ड, फिलहाल तो इट इज़ विद israel, तो israel में ज्यूज हैं ज़्यादा, है ना। मुस्लिम वर्ल्ड के जो लोग हैं वो भी अब यहाँ आ सकेंगे जेरूसलम में। तो ये बातें भी हुई हैं इसमें और एम्बेसीज खोली जाएंगी, then they will work together on tourism, trade, security. इसके बाद सूडान, जब से ये साइन हुआ है तो सूडान और मोरक्को ने भी अपने रिलेशंस बेहतर कर लिए हैं israel के साथ उसी साल के अंदर अंदर। तो अभी ये उम्मीद है कि बाकी कंट्रीज भी israel के साथ अपने रिलेशंस को बेटर करेंगी।
And all this is in favour of India, favour of India because India के बहुत ज़्यादा हमारे जियोपॉलिटिकली भी इम्पोर्टेंट है वो एरिया हमारे लिए, एनर्जी के लिए भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, हम ऑयल इंपोर्ट्स लेते हैं वहाँ से, बहुत ज़्यादा हमारा डायस्पोरा है वहाँ पर। तो इन चीज़ों से क्या होगा, ये जो डील हुई है और वहाँ पर पीस इस्टेब्लिश होगी तो it will always be in benefit of India, right. अब बढ़ते हैं आगे, तो आज का हम देखेंगे अब एडिटोरियल एनालिसिस। ये एडिटोरियल आया है आपके इंडियन एक्सप्रेस में, दिल्ली नीड नॉट चूज। ये कह रहे हैं कि यहाँ पर जो बात होगी वो इंडियन फॉरेन पॉलिसी की बात हो रही है, ठीक है, इंडियन फॉरेन पॉलिसी। आइए इसको थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं इस इशू को। तो देखिए क्या है इसमें। तो पहले तो बात करते हैं ब्रिक्स की। तो देखिए जो ब्रिक्स है वो इस्टेब्लिश हुआ है 2009 में, right, and it is having 15 years of history अब तक। तो रिसेंटली क्या हुआ, ब्रिक्स का एक्सपेंशन हुआ है, ब्रिक्स हैज बीन एक्सपेंडेड। अब आप ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, हालांकि यहाँ पर लिखा भी हुआ है इस आर्टिकल में कि कौन-कौन सी कंट्रीज ऐड हुई हैं, right. So there are new members in BRICS, 6 of them, right. So you have to list their names in the comment section. अब ये बात कर रहे हैं इंडियन फॉरेन पॉलिसी के पर्सपेक्टिव से कि इंडिया को ना ये नहीं फील करना चाहिए कि जो ब्रिक्स का एक्सपेंशन हुआ है ये हार्म करेगा इंडिया के किसी भी आइडिया को, किसी भी फॉरेन पॉलिसी इंटरेस्ट को, क्योंकि देखिए ब्रिक्स का एक्सपेंशन क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है यहाँ पर डिबेट जो इस आर्टिकल का मेन मुद्दा है वो है global north versus global south, ठीक है। तो ग्लोबल नॉर्थ में क्या है, ज़्यादातर एडवांस्ड कंट्रीज हैं, ठीक है, डेवलप्ड कंट्रीज हैं, और ग्लोबल साउथ में डेवलपिंग कंट्रीज हैं। अब इन डेवलपिंग कंट्रीज का ये कंसर्न था कि हमें अच्छी रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रही है, ग्लोबल नॉर्थ ज़्यादा डोमिनेट करता है मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशंस में, चाहे वो यूएन हो, ठीक है, या फिर वर्ल्ड बैंक हो, आईएमएफ हो, तो कहीं पर भी जो ग्लोबल नॉर्थ है इसका इन्फ्लुएंस ज़्यादा है और हमारी ज़्यादा पूछ है नहीं, तो हम अपनी अलग से इंस्टीट्यूशंस बनाएंगे, जैसे ब्रिक्स बनी हुई है एक, अभी ब्रिक्स का एक्सपेंशन हुआ है तो ज़्यादा से ज़्यादा जो साउथ, ग्लोबल साउथ की कंट्रीज हैं उन्होंने ज्वाइन किया है ब्रिक्स को, because they want their say, है ना, कि उनकी भी बातें सुनी जाए। तो इंडिया को, इंडिया का पर्सपेक्टिव क्या है, देखो इंडिया ग्लोबल नॉर्थ से भी अच्छा डील कर रहा है, जैसे जी सेवन के साथ हमारा इंडिया वाज इनवाइटेड देयर, है ना, तो जी सेवन के साथ हमारी अच्छी ट्यूनिंग है। Then with west, with US we are having good terms, right, but with even the global south, जैसे ब्रिक्स है या फिर एससीओ हो गया, ठीक है, इस इधर आप देखें तो जैसे क्वाड हो गया, तो क्वाड के साथ जी एस सेवन के साथ भी इंडिया के अच्छे रिलेशंस हैं, एससीओ ब्रिक्स में भी इंडिया इन्वॉल्व है। तो इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है ना वो अभी मल्टीलेटरलिज्म में तो बिलीव कर ही रही है, साथ में whatever suits our larger national interest, हम उसके फेवर में जाते हैं, इसको हम स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी बोलते हैं, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी बोलते हैं, right? So India is currently pursuing this in its foreign policy and the writer says that India should not uh, confuse कि हमें किसको join करे किसको नहीं, we can be a part of all of these groups, right? Then apprehension क्या था, अभी वेस्ट क्या सोचता है कि दी ब्रिक्स का तो एक ही एम है, हमारे जो वेस्ट ने, जो ग्लोबल वेस्ट है जिसमें डेवलप्ड कंट्रीज हैं, उन्होंने जो इस्टेब्लिश किया है इंटरनेशनल रिजीम, उसको ख़त्म करना चाहता है ब्रिक्स। पर इससे ज़्यादा राइटर ये बोल रहे हैं, देखिए श्याम शरण जी हैं, काफ़ी फॉर्मर सेक्रेटरी हैं, तो इनके जो आइडियाज़ हैं बहुत रेलेवेंट हैं, हम एग्जाम में डायरेक्टली कोट कर सकते हैं, राइट। तो ये कह रहे हैं कि वेस्ट, ये ग्लोबल साउथ से ज़्यादा तो वेस्ट ने खुद ही अपने जो बनाई हुई इंस्टीट्यूशंस हैं उनको इरोड किया है। कैसे? देखो यूएन को बार बार मार्जिनलाइज किया है, यूएन की बातें नहीं मानी गई हैं। Then protectionist trade measures adopt किए गए हैं, चाहे वो अमेरिका फर्स्ट का कंसेप्ट हो, चाहे यूरोप में हो ऐसा, मतलब प्रोटेक्शनिस्ट, हम सिर्फ अपने इकोनॉमी से जुड़े हुए, इनवर्ड लुकिंग भी बोलते हैं इसको, कि सिर्फ अपनी इकोनॉमी पर जब ध्यान देती है कोई कंट्री तो उसको प्रोटेक्शनिस्ट मेजर्स बोलते हैं, ठीक है। एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट को जब वो डिक्लाइन करने लगते हैं। और सेल्फिश अटेम्प्ट हुआ था to shift the energy transition to more sustainable growth on to the developing countries, यानी कि डेवलपिंग कंट्रीज को सपोर्ट भी नहीं कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज में, जो नॉर्थ है, ग्लोबल नॉर्थ है या डेवलप्ड वर्ल्ड है या जिसको हम वेस्ट बोल देते हैं, it it was not supporting the developing countries in climate change या एनर्जी ट्रांजिशन। तो इन वजह से ज़्यादा से ज़्यादा जो ग्लोबल साउथ की या डेवलपिंग कंट्रीज हैं, they are making groupings and they want to be a part of groupings like BRICS, क्योंकि यहाँ पे क्या ऑफर हो रहा है, ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक है जो डेवलपमेंट फाइनेंस देता है डेवलपिंग कंट्रीज को, ताकि वो अच्छा अपने यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर पाएँ, तो उस चीज़ में हेल्पफुल है ब्रिक्स। इसके अलावा ब्रिक्स का कंटिजेंसी रिजर्व है which may be drawn upon by a member who may be facing balance of payment की अगर प्रॉब्लम आए तो उससे हेल्प हो सकती है। इसलिए this is how the writer has written this editorial that India should not confuse in and India should explore all the options, right? Then uh, please mention in the comment section the new countries that have been added to the BRICS. Now, uh, now we will see the answers to the questions that I had asked yesterday. मैंने आपसे पूछा था कि इंडिया के होम मिनिस्टर कौन है, तो अमित शाह जी सही स्टेटमेंट है। उसके बाद बहुत से बच्चों ने इसका सही आंसर दिया है कि आर्टिकल 243 है जो पंचायत से डील करता है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का आर्टिकल है 324, ठीक है। अब पंचायत से रिलेटेड आर्टिकल 243 तो है ही है, साथ में शेड्यूल 11 भी है। सेवेंटी थर्ड और फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के तहत लोकल गवर्नमेंट बॉडीज बनाई गई थी इंडिया में, panchayat and municipalities, panchayat and municipalities. तो शेड्यूल 11 और 12 हैं जो डील करते हैं पंचायत के साथ और म्यूनिसिपैलिटीज के साथ। उसके अलावा इंडिया में, पूरे इंडिया में 543 पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं एंड सबसे ज़्यादा लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसीज किस स्टेट से आती हैं? यूपी से, और दूसरे नंबर पे Maharashtra and then West Bengal. So most of you have given the right answers, the correct answers, that is very appreciable. Now also please keep sharing this session with other friends of yours so that everybody benefits. And thank you so much. Stay tuned. आज वाले सवालों के जवाब भी ज़रूर मेंशन करिएगा। धन्यवाद।